एक ऐसा सदगुरु जिसने सत्य का बोध करा दिया, एक ऐसा सदगुरु जिसने सत्य का बोध करा दिया, आत्मबोध देकर निज में ठहरना सिखा दिया। वो रास्ते भी क्या थे जब हम अपने आप से अनजान थे। सदगुरु ने दिया आनंद का खजाना, सदगुरु ने दिया ज्ञान का खजाना, हमें अपने आप से मिला दिया। भौतिकता और चकाचौंध भरी दुनिया में, भौतिकता और चकाचौंध भरी इस दुनिया की हर एक समस्या को एक समाधान सा मिल गया। जो भी आया तव चरण में, जो भी आया तव चरण में, आत्मानंद में नहा गया। क्या गाऊं गुणगाथा तेरी हे शिवसत गुरुदेव, क्या गाऊं गुणगाथा तेरी हे शिवसत गुरुदेव। आपके रूप में, आपके रूप में हमें इस युग में प्रत्यक्ष भगवान मिल गए, प्रत्यक्ष भगवान मिल गए।
अनंत अनंत कृपा बरसी है प्रभु की। प्रभु ने सारे रहस्य खोल दिए। मैं जीवात्मा हूँ, ये एक वाक्य ना बन जाए, ये कोई रटन ना बन जाए, ये कोई शब्द ना बन जाए। केवल बोल देना, लिख देना, सुन लेना, उपदेश दे देना, लोगों को कह देना, इससे कुछ भी नहीं होगा। मैं जीवात्मा हूँ, ये आपका अस्तित्व है, आपका बीइंग है, आपकी चेतना है। तीनों लोकों की संपदा एक तरफ और मैं जीवात्मा एक तरफ। चुनाव तुम्हारा है, तुम क्या चुनोगे? अनादिकाल का मिथ्यात्व और मोह बाधक बन रहा है। भेद विज्ञान की साधना को परिपक्व करने की बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। कैसे मिथ्यात्व हावी हो जाता है, कैसे दृष्टि बदल जाती है, कैसे मोह भारी पड़ जाता है, कैसे मन उलझा देता है, कैसे बुद्धि निर्णय ले लेती है, कैसे काया के जो विषय हैं, जो पांच इंद्रियों के तेईस विषय, दो सौ चालीस विकार कैसे प्रभावित कर देते हो। जीव की धारा खंडित नहीं रह पाती। बस एक ही लक्ष्य, एक ही कार्य प्रभु ने दिया है। यदि आप चाहते हैं, समय बहुत कम रह गया है, शिविर का खूब खूब साधना में करो। अब कोई आपके लिए छुट्टी का समय नहीं। ये आंखें किसी को देखे ना, किसी की तरफ जाए ना, किसी ने क्या खाया है, पहना है, घूम रहा है, कर रहा है, केवल नज़रें बंद, होंठ, नज़रें नीची, होंठ बंद, अपने को देखना, अपने को जानना, मेरी धारा कहाँ खंडित हो रही है, उसको फिर प्रयास करो धारा को आगे बढ़ाने की, धारा को आगे बढ़ाने के। ये बहुत बड़ा कार्य प्रभु ने दिया। यदि इस जन्म में यदि आप क्षायिक समकत को प्राप्त कर लेते हो, धारा 24 मिनट आपकी ठहर जाती है, तो आपने बहुत बहुत बड़ा कार्य कर लिया अपने जीवन के अंदर। यदि धारा खंडित ना हुई और 24 मिनट पूरे हो गए, आपकी क्षायिक समकित हो गई, आपका अनादिकाल का मिथ्यात्व टूट गया, आपकी मिथ्यात्व मोहनीय, समकत मोहनीय, मिश्र मोहनीय, तीन प्रकृतियां, अनंतानुबंधी, क्रोध, मान, माया, लोभ छूट जाता है। बहुत बड़ी साधना है ये। इस साधना को गौण मत कर देना, इस साधना को साधारण मत समझ लेना। यदि आपकी साधना मैं जीवात्मा हूँ तो आपको साता की चाहना ही नहीं रहेगी कि मुझे ये भोजन, मुझे मैं वहाँ जाऊँ, मैं ऐसा करूँ, मेरा क्या होगा, कैसे होगा। भगवान फरमा रहे हैं, यदि मैं जीवात्मा हूँ, ये परिपक्वता आ गई तो हज़ारों लाशें तुम्हारे सामने पड़ी हो, तुम्हारे सगे संबंधी चले गए हों, तुम्हें कोई प्रभावित नहीं कर सकता, क्योंकि आत्मा अनंत सुख विद्यमान है। आत्मा का जन्म नहीं, आत्मा का मरण नहीं, आत्मा को दुख नहीं, आत्मा को पीड़ा नहीं, आत्मा को बेचैनी नहीं, आत्मा को तड़फ नहीं। आत्मा एक स्वतंत्र अस्तित्व है, इसको कोई शस्त्र काट नहीं सकते, अग्नि जला नहीं सकती, पानी गला नहीं सकता, वायु उड़ा नहीं सकता। ऐसी आत्मा जिसके माता नहीं, पिता नहीं, बहन नहीं, भाई नहीं। जब आप कहते हैं मेरा पिता, मेरी माँ, मेरे गुरु, मेरी परंपरा, ये सब मिथ्यात्व है, ये शरीर के संबंध है, आत्मा के से कोई संबंध नहीं। आत्मा को कोई माँ हुई, कोई पिता हुआ, कोई बहन, कोई भाई, कोई गुरु, कोई शिष्य है, आत्मा का कोई क्षेत्र नहीं। चार गति चौरासी लाख जीवा योनियों में भ्रमण किया। अब आपका लक्ष्य एक ही हो कि मुझे कर्म काटने हैं, मुझे सिद्धालय जाना है, संसार की कोई भी चीज़ मुझे प्रभावित नहीं कर सकती। बड़े से बड़ा आकर्षण आ जाए, दुनिया की दौलत भी आपके सामने रख दे, वो दौलत भी छूटेगी, कामधेनु गाय भी चली जाएगी, चिंतामणि रतन भी चला जाएगा। मनुष्य राजा महाराजा राज करते हैं, कितना धन इकट्ठा करते हैं, फिर जा कर के कितना दुख सहन करना पड़ता है। ये धन, ये पद, ये यश, ये प्रतिष्ठा आत्म तत्व के आगे कुछ नहीं। आत्मा स्वतंत्र अस्तित्व है। पूरे ब्रह्मांड में मैं आत्मा, जीव आत्मा, सब में जीव आत्मा देखो। फिर कोई क्रिया प्रतिक्रिया हो ही गई नहीं, फिर सुख दुख की बात हो ही नहीं। ये बहुत बड़ा कार्य भगवान ने दिया है आपके सामने।
अब छुट्टी का समय नहीं है। उठो, बैठो, चलो, सो, खाओ, कुछ भी करो, मैं जीवात्मा ये मत भूलो। साता की चाहना छुट जाए। मैं सुख, जैसे जैसे आप साधना करोगे सुख बढ़ता चला जाएगा। जैसे आप रात्रि में विश्राम करोगे, काया का आसन पर स्थित हो गई है। जीवात्मा, मैं जीवात्मा हूँ। काया से मन गुजारो, दो तत्व जुदा जुदा है, जड़ और जीव का भेद बना रहे। यदि निद्रा आ गई तो ठीक, जब निद्रा फिर बीच में खुली, रात को खुली, फिर मैं जीवात्मा की धारा कितनी लंबी दूर तक चलती है। एक ऐसा शब्द नहीं कि मैं जीवात्मा हूँ कह दिया, फिर करवट बल्ले के सो गए। उस धारा में जीना है, अनंत सुख की धारा। धारा जितनी लंबी चलेगी आप क्षायिक संगत के नज़दीक पहुंच जाओगे। आप पराक्रम आपका, मेहनत आपकी, पुरुषार्थ आपका, प्यास आपकी, प्रार्थना आप, किसी की प्रार्थना से कुछ नहीं होगा। आपका संकल्प, आपका पुरुषार्थ, आपकी मेहनत, मैं जीवात्मा हूँ, अटल विश्वास, अटल श्रद्धा, इस पर निर्णय कीजिए। इस साधना को आत्मसात कर लीजिए। प्रभु की अनंत अनंत कृपा है। प्रभु ने एक दिशा में सार दे दिया, कुछ भी तुम्हारा नहीं है। किसको आज तक अपना मानते चले आए। पंच महाव्रत भी ले लिए, बारह व्रत भी ले लिए, परंतु क्या कितना पालन करते रहे हम? क्या आत्मा में जीने का पुरुषार्थ किया? सच्चा पुरुषार्थ यही है, मैं जीवात्मा, मेरे पास, मेरे अलावा मेरा अन्य कुछ नहीं। अष्ट गुणों की संपदा मेरे पास, सबके पास है। अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत सुख, अनंत शक्ति संपन्न आत्मा, ए गुरु लघु आत्मा, निराकार आत्मा, क्षय समकत आत्मा। और यही आत्मा अटल अवगाहना सिद्ध शिला में आपका घर है। ये संसार के घर नहीं है, सिद्ध शिला में आत्मा का घर है, जहाँ कर्म नहीं, काया नहीं, मोह नहीं, माया नहीं, राग नहीं, द्वेष नहीं, कोई सगा नहीं, कोई संबंधी नहीं। सिद्ध गति में भी, सिद्ध शिला में भी सब जीव अपने अपने स्थिति में है, अपनी अपनी अटल अवगाहना में है। कोई किसी को कुछ नहीं, बस अनंत सुख में विद्यमान है। वो सुख तो सिद्धों का सुख आप प्राप्त करने का पुरुषार्थ कीजिए। हार्दिक हार्दिक पूरा पूरा पुरुषार्थ बना रहे। बस अपने को जानो, अपने को देखो, किसी की नज़र ना जाए, किसी को देखी दृष्टि ना देखे।
अनंत अनंत कृपा अरिहंत परमात्मा सीमंधर स्वामी भगवान की, चारों शासन देवों की, अरहंत राधिका वीतराग साधका निशा जी के अथक श्रम को अनंत अनंत नमन प्रार्थना कृतज्ञता के भाव।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि।
जब जीव जीव में स्थित होता है, वही ध्यान है, वही कर्म नजरा है, वही संयम है, वही तप है, वही साधना है। यही सबसे बड़ी साधना यही है कि जीव जीव में स्थित हो जाए। बाकी तो हम जो क्रिया का पालन कर लें, पंच महाव्रत ले लिए, बहुत बार पंच महाव्रत ले लिए, नियम उपनियमों का पालन कर लिए, और जीव का जीव में स्थित रहे ही नहीं, समकत का बोध हुआ ही नहीं, कृतज्ञता का भाव आया ही नहीं कि मैं जीव हूँ पता ही नहीं, जड़ जीव का भेद ही पता नहीं मैं हूँ कौन। जब पता लगा कि मैं तो जीव हूँ, जड़ हूँ ही नहीं, और जड़ को अलग करके जड़ और जीव का पूर्ण भेद और जीव स्थित हो जाए उसमें, तो जीव अपने में स्थित होने पर अनंत सुख प्रकट होता है, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत शक्ति पर प्रकट क्यों नहीं हो रही कि हमारे जन्मों जन्मों का मिथ्यात्व और मोह है। मोह किसके प्रति? सबसे पहले इस देह के प्रति। जिस देह में गए, चाहे पशु योनि में गए, पशु को अपने बेटे से कितना प्यार होता है, बेटे को पशु से, माँ को बेटी से, सारा हम मोह ही करते रहे। उस मोह के संस्कार जो इकट्ठे हुए हैं वो कार्मन शरीर पर है। अगले जन्म में जाते हैं, फिर मोह करते हैं, फिर कितने कर्म बांधते हैं। एक एक आत्म प्रदेश पर अनंत अनंत कर्म और गणाए हैं। और ये क्षय कब होंगी? जब जीव अपने को जान करके, अपने को मान करके, अपने में श्रद्धा करके अपने में स्थित रहता है। स्थित, इसलिए भगवान बार बार कहते हैं कि आत्म स्थिरता की अवधि को बढ़ाएं। आत्म स्थिरता की अवधि को जितनी बढ़ेगी उतना कर्म क्षय होंगे, हल्के हो जाओगे। कहीं जाने की इच्छा नहीं होती, कहीं विहार करने की इच्छा नहीं होती। कैसी हमें समय चार साल से बैठे हैं हम यहाँ, लोग बहुत बेनती करते हैं बॉम्बे आओ, बेंगलोर आओ, चेन्नई आओ, हमें आपके लिए करते हैं। अब अंतर से बिल्कुल इच्छा ही नहीं जाने की, कहीं जाने की, कहीं प्रवचन करने की इच्छा नहीं, कुछ करने की इच्छा नहीं, बस बैठ करके अपने भीतर गहरे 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 उतरते चले जाएं। और जब ध्यान शिविर लगते हैं, इसमें साधना का पोषण होता है, भगवान की वाणी आती है, हमें भी अच्छा लगता है आप लोग आते हो, इस बहाने में हमें अवसर मिल जाता है ध्यान साधना करने का। अब कोई इच्छा आकांक्षा कि यहाँ विचरण करूँ, वहाँ जाऊँ, इसको सुधारूँ, ये करूँ। पहले बहुत इच्छा होती थी कि ध्यान शिविर लगे, मैंने इतना कर दिया, इतने प्रवचन दे दिए, इतने लोगों को ध्यान कर दिया, ये सेरा मेरा व्यक्तित्व का पोषण था।
अब व्यक्तित्व के स्थान पर अस्तित्व की बात आ रही है कि मैं अपने में स्थित होने का पुरुषार्थ कर रहा हूँ, अपने में ठहर करके आनंद आता है। कोई ज़्यादा मन ही नहीं करता, भटकता नहीं, कोई इच्छा, आकांक्षा, कामना, वासना, ये करूँ वो करूँ, बस जितना आप जीव में स्थित रहोगे वो अनंत सुख का एहसास स्वयं ही आपको होगा, स्वयं होगा। जे एक अंग जाना ही से सब अंग जाना ही, ये सब अंग जाना ही से एक अंग, जिसने एक को जान लिया, एक यानी आपका अस्तित्व। आज तक हमने अस्तित्व को जाना ही नहीं। हम भी पहले साधु बन गए, साधु बन करके प्रचार प्रसार किया, ये करूँ वो करूँ, शिविर लगाऊँ, ऐसे करूँ, केंद्र बनाऊँ, ये बना दूँ वो बना दूँ। तो कहने का मतलब ये है कि नियति कहाँ लेके जाती है कुछ पता नहीं। हम आनंद में हैं, आप आनंद में हैं। भगवान ने लास्ट में कहा था कि स्थिरता को महत्व देना, एक मिनट, दो मिनट, चार मिनट, छः मिनट बढ़ाते रहना। और लक्ष्य हमारा है कि चौबीस मिनट हमें क्षायिक संकेत हो जाए। निरंतर निरंतर आप प्रयास करोगे तो आगे बढ़ जाओगे। भगवान ने कहा था एक संकल्प लेना, जड़ के मोह का पोषण नहीं करूँगा। पहला संकल्प ये करना कि जड़ के मोह का पोषण नहीं करूँगा, साता की चाहना नहीं रखूँगा। दूसरा संकल्प भगवान ने बताया, जड़ की चाहना, जड़ के मोह का पोषण नहीं करूँगा, साता की चाहना नहीं रखूँगा, स्थिरता के अभ्यास को बढ़ाऊँगा, एकांत एकत्व को जीऊँगा, स्वयं को केंद्र बिंदु बनाकर एक एक समय का उपयोग करूँगा। यह संकल्प आपका आपसे हो, आपके लिए हो। ये भगवान ने पांच संकल्प बताए थे। जड़ के मोह का पोषण नहीं करूँगा, साता की चाहना नहीं रखूँगा, स्थिरता के अभ्यास को बढ़ाऊंगा, एकांत एकत्व का जीऊँगा, स्वयं को केंद्र बिंदु बनाकर एक एक समय का उपयोग करूँगा। यह संकल्प आपका आपसे हो। होश पूर्वक विवेक पूर्वक यात्रा में आगे बढ़ो।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।
नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोय सब साहुणं। धम्मो मंगल मुखिठम अहिंसा संयमो तवो देवावित्तं नमं संति जस धम्मे श्यामनो। श्री चत्तारि मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पाणत्तो धम्मो मंगलम।
चत्तारि लोगुत्तम अरहंता लोगुत्तम सिद्धा लोगुत्तम साहु लोगुत्तम केवली पाणत्तो धम्मो लोगुत्तम चत्तारि शरणं पवज्जामि अरहन्ते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पाणत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चारे शरण भव्य प्राणी।
लग्जरी, कंफर्ट, शानदार view, Park Inn by Radisson hotel, अपनेपन का एहसास। यहाँ बिताया हर पल आपके लिए होगा खास। यहाँ के अमेजिंग रूम्स, बैंक्वेट हॉल, तमाम प्रकार के प्योर वेज जैन फूड। जिंदा दिल लोगों के खूबसूरत शहर सूरत में रेडिसन ग्रुप की स्टार रेटेड लग्जूरियस होटलों में सबसे अग्रणी है Park Inn by Radisson hotel. एक बार अवश्य विजिट करें सूरत अडाजन में Park Inn by Radisson hotel, project by Sumeru group, Shri Babulal Mandot, Surat.
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।